तो गाइज आज जो है हम वीट यानी गेहूं के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करने वाले हैं और जो है ये सारे सारे क्वेश्चंस हमारे एग्रीकल्चर के जो नोट्स हम लोग प्रोवाइड कराए हैं ऐप में उसी से है। सो आप लोग जो है एक बार पहले नोट्स पढ़ लेना, उसके बाद ही जो क्वेश्चंस को करना है। सो क्वेश्चन नंबर वन है the scientific name of common bread wheat is. बोल रहा है कि जो हम नॉर्मल गेहूँ खाते हैं ब्रेड में, उसमें जो गेहूँ यूज होता है वो उसका जो है साइंटिफिक नेम क्या है। ऑप्शन है Triticum dicoccum, Triticum aestivum, Triticum sphaerococcum and Triticum espelta. So इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, यानी ट्रिटिकम एस्टिवम जो हम खा जो नॉर्मल ब्रेड खाते हैं उसके अंदर जो गेहूँ यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वीट is originated in, बोल रहा है कि गेहूँ जो है कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ था। सो ऑप्शन है South America, Central Asia, South East Asia and Europe. So देखो इसका जो है मैं कुछ क्वेश्चंस आपको दूंगा जिसका कि आपको आंसर कमेंट में बताना है, ताकि आपका भी जो है पता चले कि आपका रिवीजन जो है सही से हो रहा है या नहीं। वैसे ये सारे क्वेश्चंस जो है आपको हमारे नोट्स में दिए गए हैं, तो आप जो है नोट्स एक बार पढ़ के फिर ही क्वेश्चंस करना है। सो इसका आंसर आपको बताना है कमेंट में। वैसे मैं जो है जिस जो भी सही जिसका होगा उसको मैं पिन कर दूंगा। नेक्स्ट है कि common bread wheat two N equal to forty two is, बोल रहा है कि कॉमन ब्रेड जो हम खाते हैं, कॉमन ब्रेड वीट जो जिसका कि two N equal to forty six होता है वो कौन सा होता है। डिप्लॉयड होता है, हेक्साप्लॉयड होता है, टेट्राप्लॉयड होता है या फिर ट्रिप्लॉयड होता है। तो ये जो है हम जो खाते हैं नॉर्मल फोर्टी टू वो है हेक्साप्लॉयड। वैसे जो है डिप्लॉयड कौन सा होता है और टेट्राप्लॉयड कौन सा होता है ये भी जो है हम लोग बताए हैं। ट्रिटिकम जैसे डाइकोकम हो जाएगा, ट्रिटिकम। सो ये सब जो है हम लोग ऑलरेडी हमारे नोट्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से भी आप अच्छे से पढ़ लेना है। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा हेक्साप्लॉयड। नेक्स्ट है कि ड्वार्फ वीट जिसको कि मैक्सिकन वीट भी बोलते हैं, is introduce in India by, in India में किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। तो आप सभी को पता होगा कि एन ई बोरलॉग जो थे उन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था। तो इसका राइट आंसर जो है सिंपली फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि maximum area under wheat is in. अब देखो दो क्वेश्चंस मैं आपको इससे रिलेटेड देने वाला हूँ, because ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा जगहों पर पूछे जाते हैं। राइस, खास करके राइस और वीट में जो बहुत ज़्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं, जब एरिया पूछा जाता है या फिर प्रोडक्शन पूछा जाता है या फिर प्रोडक्टिविटी पूछा जाता है। सो यहाँ पे मैं दो क्वेश्चन आपको दूंगा और इनके जो है राइट आंसर क्या होगा आपको जो है बताना है कमेंट के अंदर, because ये जो चीज़ें हम जो है नोट्स में बताए भी हैं फिर भी बहुत सारे लोग गलती करते हैं। सो ऑप्शंस भी आप देखोगे कि दोनों क्वेश्चंस में सेम रहेंगे, यही ऑप्शंस रहेंगे, लेकिन क्वेश्चंस थोड़ा सा केवल बदलेगा। यहाँ पे मैं क्वेश्चन समझा देता हूँ। यहाँ पे देखो बोल रहा है कि मैक्सिमम एरिया जो है कहाँ पे वीट का जो है किस देश में सबसे ज़्यादा किया जाता है वर्ल्ड में। तो आपके ऑप्शन है India, Russia, China, USA and China. वहीं इसका आंसर आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखो उसी से related, which country rank second in wheat production. बोल रहा है कि कौन सा जो है प्रोडक्शन में वहाँ पे एरिया में था और यहाँ पे प्रोडक्शन में जो है सेकंड नंबर पे कौन सा है। सेम ऑप्शन आपके पास फिर से हैं। तो आपको जो है दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको जो है कमेंट में बताना है। अगर गलत होता है तो मैं जो है राइट आंसर बता दूंगा। नेक्स्ट है the inflorescence of wheat is known as, wheat के इन्फ्लोरेसेंस को हम क्या बोलते हैं। सो ऑप्शन है ear, panicle, raceme and umbel. तो देखो ईयर बोलते हैं हम, ईयर या फिर स्पाइक भी अगर ऑप्शन है तो स्पाइक हो जाएगा। तो ईयर बोलते हैं हम यहाँ पे।
गेहूँ के केस में। नेक्स्ट है कि triticale is a cross between, आपको पता होगा ट्रिटिकल जो है एक जो है वैरायटी है वीट का, तो ये जो पूछ रहा है कि किसके किसके क्रॉस से बना है। सो ऑप्शन है wheat and rye, wheat and barley, wheat and barley, none of the above. तो राइट आंसर हो जाएगा wheat and rye, wheat and rye के बीच के जो है दोनों के बीच में जो क्रॉस करके बनाया गया था। नेक्स्ट है Phalaris minor belongs to family, बोल रहा है फेलरिस माइनर, आपको पता होगा ये वीड है जो कि गेहूँ में होता है और इसको जो है हम गेहूँ के मामा भी बोलते हैं, कई जगहों पर ये इसके बारे में पूछा भी जाता है। तो पूछ रहा है कि ये कौन से जो है फैमिली से जो है बिलोंग करता है, तो आपको पता होगा कि ये जो है ग्रेमिनी फैमिली से होता है, यानी कि पोएसी भी इसको बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रेमिनी या फिर पोएसी। नेक्स्ट है green revolution has been most successful in, green revolution जो है मोस्ट सक्सेसफुल किसमें था, कि कौन कौन से फसल में, wheat and potato, wheat and rice, barley and rice and all of the above. तो ये जो है आपको पता होगा कि ग्रीन रिवोल्यूशन जनरली जो है वीट एंड राइस के अंदर जो है बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल था। तो राइट आंसर हो जाएगा वीट एंड राइस। वैसे सारे क्वेश्चंस के आंसर जो है आपको हमारे नोट्स में मिल जाएंगे, तो आप नोट्स को जो है अच्छे से पढ़ो, उसके बाद ही क्वेश्चन यहाँ पे जो है करो, जिससे आप अच्छे से रिवाइज भी हो जाए। नेक्स्ट है Akiochi disease in rice is due to toxicity cause by. अब देखो यहाँ पर राइस के बारे में पूछ रहा है, राइस में जो अकियोची डिजीज होता है वो किसके टॉक्सिसिटी की वजह से होता है, मतलब ज़्यादा अमाउंट में किस कौन सा होता है, तो ऑप्शन है zinc, phosphorus, hydrogen sulphide and iron. तो राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड, यानी हाइड्रोजन सल्फाइड अगर ज़्यादा होता है तो वहाँ पे जो डिजीज होता है वो अकियोची डिजीज बोलते हैं, और ये जो है धान के अंदर होता है, ये ध्यान देना आप। नेक्स्ट है फिर से Phalaris minor, Phalaris minor in wheat can be controlled by, बोल रहा है कि जो वीड होता है फेलरिस माइनर इसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। ऑप्शन है टू फोर डी, यानी कौन सा हर्बिसाइड यूज करेंगे, two four D, atrazine, isoproturon and Gramoxone. So देखो ऑप्शंस आपके पास जो ये हो गए, यहाँ पे जो है जनरली आइसोप्रोट्रॉन जो होता है, यहाँ पे अगर ऑप्शंस में आइसोप्रोट्रॉन अगर केवल दिया रहे तो आइसोप्रोट्रॉन मारोगे कि फेलरिस माइनर इसी से कंट्रोल करते हैं, लेकिन जो है इसको जो आर के मलिक जो है कि हिसार के अंदर उन्होंने जो है प्रूफ किया था कि ये जो है अब काम नहीं करते गेहूं पे। तो आइसोप्रोट्रॉन के अलावे अगर सल्फोसल्फ्यूरॉन या फिर मेटासल्फ्यूरॉन अगर दिया रहे ऑप्शंस में, तो ये दोनों जो है अब यूज किया जाता है फेलरिस माइनर को हटाने के लिए, मतलब फेलरिस माइनर को कंट्रोल करने के लिए। तो आइसोप्रोट्रॉन जनरली अगर ऑप्शंस में रहते हैं तो आइसोप्रोट्रॉन मारना आपको, अगर नहीं तो सल्फोसल्फ्यूरॉन या फिर मेटासल्फ्यूरॉन जो है आपके राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है test weight of wheat and Phalaris minor is respectively, बोल रहा है कि टेस्ट वेट कितना होता है, ये क्वेश्चंस भी बहुत जगहों पर पूछे जाते हैं। सो देखो मैं बता देता हूँ, आप डायरेक्ट याद रखना कि गेहूं का जो टेस्ट वेट होता है वो चालीस होता है, वही फेलरिस माइनर जो कि वीड होता है गेहूं में ही, उसका जो है टू ग्राम होता है। सो आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी एंड टू। आप इस दोनों को ही याद रखना, बहुत सारे जगहों पर क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। इवन जो है स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू तरह के भी क्वेश्चन करके जो है इसके अंदर भी पूछ लिया जा सकता है। नेक्स्ट है critical stage of irrigation in wheat if one irrigation water is available, बोल रहा है कि क्रिटिकल स्टेज क्या होगा इरिगेशन का गेहूं के अंदर यदि हमारे पास एक बार पानी देने के लिए जब रहे हमारे पास इरिगेशन, तो ऑप्शन है tillering, jointing, flowering and C R I. So इसका राइट आंसर हो जाएगा सी आर आई, यानी क्रो जो है क्राउन रूट इनिशिएशन। अगर हमारे पास एक बार केवल पानी है गेहूं में डालने के लिए तो हम सी आर आई स्टेज पर डालेंगे, जो कि ट्वेंटी से twenty one days after sowing होता है। वैसे सारे के सारे ही जो है जो है क्रिटिकल स्टेजेज हैं, लेकिन उनमें भी पूछ दिया जाए स्पेशली तो सी आर आई।
नेक्स्ट है कि triple gene dwarf variety of wheat is, बोल रहा है कि ट्रिपल जीन ड्रॉप वेराइटी जो जीन है उसका वेराइटी, ट्रिपल जीन ड्रॉप का वेराइटी कौन सा है गेहूँ का। तो देखो ऑप्शन है लर्मा रोजो, हीरा, सोनालिका एंड, एंड पूसा लर्मा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हीरा। अब देखो हीरा यहाँ पे हीरा जो है, हीरा और लाल मोती जो है यहाँ पे जो है ये और जो है लाल बादशाह, हीरा मोती और लाल बादशाह जो है ये तीनों ही जो इसके वैरायटी है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सेकेंड वन हीरा। नेक्स्ट है कि प्रोटीन जो गेहूं के अंदर पाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं। ऑप्शन है ओराइजिन, ग्लूटीन, बोथ और नॉन। तो देखो ओराइजिन जो है धान के अंदर पाया जाता है और गेहूं के अंदर जो पाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, ग्लूटीन। तो आपको याद रखना इसका राइट आंसर हो जाएगा gluten. Dwarf gene in wheat is, बोल रहा है कि गेहूं के अंदर जो ड्रॉफ जीन होता है उसको हम क्या बोलते हैं। ऑप्शन है नोरिन टेन, डीजीओ जीन, सायोसेल और ऑल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नोरिन टेन, गेहूं के अंदर पूछे तो। वहीं धान के अंदर पूछे तो डीजीओ जीन जो है ये धान के अंदर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि intercropping in wheat and mustard is done in the ratio, बोल रहा है कि इंटरक्रॉपिंग गेहूं और मस्टर्ड में किस किस रेशियो में करते हैं। तो डायरेक्ट याद रखना कि गेहूं जो है नौ भाग लेते हैं और एक भाग जो है हम मस्टर्ड लेते हैं, तो नाइन इज टू वन जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैं ये सब चीज़ें जो है इसलिए जल्दी जल्दी कर रहा हूँ because ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो है जितने भी हैं सारे हमारे नोट्स में प्रोवाइड किए गए हैं। बस मैं यहाँ पे रिवीजन के लिए आपको जो ये क्वेश्चंस करा रहा हूँ ताकि और अच्छे से आपका रिवाइज हो सके। नेक्स्ट है powdery mildew disease in wheat is caused by, बोल रहा है कि पाउडरी मिल्ड्यू जो डिजीज है वो गेहूं में किसकी वजह से होता है। So Puccinia species, Erysiphe graminis, Nevosia indica and Ustilago. So देखो पक्सिनिया ग्रामिनी, पक्सिनिया स्पीसीज जो है ये रस्ट करते हैं और इसका राइट आंसर हो जाएगा पाउडरी मिल्ड्यू इरिसिपी ग्रामिनिस। तो सेकंड वन जो है राइट आंसर। नेक्स्ट है moisture content at harvesting in wheat should be in percentage, बोल रहा है कि मॉइस्चर कितना होना चाहिए परसेंटेज में जब हम हार्वेस्ट करते हैं गेहूं को। सो इससे देखो दो क्वेश्चन यहाँ पे आता है, एक तो हार्वेस्टिंग और दूसरा जो स्टोरेज, स्टोरेज का भी पूछता है। तो स्टोरेज का बोले तो दस से बारह परसेंट होना चाहिए परसेंटेज। वहीं जो हमसे हार्वेस्टिंग पूछता है तो हार्वेस्टिंग में जो पच्चीस से तीस परसेंट होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे थर्ड वन, यानी पच्चीस से तीस हार्वेस्टिंग, और वहीं आपसे स्टोरेज पूछे तो दस से बारह हो जाता है। सो राइट आंसर पच्चीस से तीस परसेंट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑब्जेक्शनल वीड कौन सा होता है गेहूँ में। यहाँ पे भी दो क्वेश्चन होता है, एक ऑब्सोल्यूट पूछा जाता है कि ऑब्सोल्यूट वीड कौन सा होता है गेहूँ में। तो ऑब्जेक्शनल जब पूछे तो कॉन्वॉल्वस अर्वेंसिस होगा, वहीं आपसे अगर ऑब्सोल्यूट पूछ दे तो वहाँ पे चिनोपोडियम एल्बम। तो ये दोनों ही क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, तो आप दोनों के याद रखना है आंसर कि ऑब्जेक्शनल में कॉन्वॉल्वस अर्वेंसिस, वहीं एब्सोल्यूट पूछे तो चिनोपोडियम एल्बम। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड स्टेपल फूड is, अब बोल रहा है कि वर्ल्ड का स्टेपल फूड कौन सा है, विश्व में जो है प्रधान भोजन कौन सा है सबसे ज़्यादा। सो ऑप्शन है rice, wheat, barley and Hordeum vulgare. तो देखो जब वर्ल्ड पूछे यहाँ पे तो आपका वीट हो जाएगा, वहीं अगर इंडिया पूछे तो आपका राइस हो जाएगा। ये सारे जो है मैं नोट्स में भी बताया हूँ, तो इसलिए आप अच्छे से नोट्स को पढ़ना है। तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा वीट, याद रखना, इंडिया पूछे तो राइस हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि मोनोकॉट वीड इन वीट, बोल रहा है गेहूं के अंदर मोनोकोट वीड कौन सा होता है। सो दो होता है, एक तो फेलरिस माइनर हो जाएगा, एक जो होता है एवेना फेटुआ, यानी वाइल्ड ओट जिसको बोलते हैं, जंगली जो होता है जई। तो देखो यहाँ पे ऑप्शन है आपके Phalaris minor, Chenopodium album, Cyperus rotundus and all. So Phalaris minor जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, और दूसरा जो हो जाएगा एवेना फेटुआ। नेक्स्ट है कि the recommended dose of nitrogen, phosphorus and potassium KG per hectare for wheat are. बोल रहा है कि गेहूं में जो है रिकमेंडेड डोज बताना है आपको एनपीके का। सो देखो यहाँ पे जो है एक जनरली तो जो है आपको सौ बोला जाता है, सौ साठ और चालीस बोल दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे देखोगे आप ऑप्शंस वहाँ पे इस तरह से नहीं है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एक सौ बीस, यानी सौ से एक सौ बीस दिया जाता है, साठ से अस्सी जो है पी होता है यहाँ पे फॉस्फोरस, और जो है यहाँ पे पोटेशियम जो होता है वो चालीस से साठ रहता है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा आपका second one. Which of the following is known as king of cereal, बोल रहा है कि किंग ऑफ सीरियल हम किसको बोलते हैं। आप सभी को पता होगा कि वीट को जो है हम किंग ऑफ सीरियल बोलते हैं। वहीं क्वीन पूछ दे क्वीन ऑफ सीरियल, तो आप याद रखना यहाँ पे जो है मेज हो जाता है। और क्यों बोलते हैं, क्योंकि मेज जो है सबसे ज़्यादा ऐसा अकेला सीरियल है जो सबसे ज़्यादा उपज देता है, इसलिए जो है मेज को बोलेंगे क्वीन। नेक्स्ट है select the pair which is not correctly matched. अब देखो बोल रहा है यहाँ पे कि वैसा पेयर का आपको चूज करना है जो करेक्टली मैच नहीं है। सो देखो ये वीट का मैं जो बता रहा था आपको डिप्लॉयड, हेक्साप्लॉयड, ट्रिप्लॉयड, टेट्राप्लॉयड, इन सब के अंदर जो है ये अलग अलग वैरायटी में बताया हूँ उसके अंदर। सो यहाँ पे देखो ये पढ़े होंगे आपकी मैक्सिकन वीट जो होता है ये जो है हेक्साप्लॉयड हो जाएगा, ये दोनों जो हो जाएंगे आपको जो है टेट्राप्लॉयड के अंदर, तो ये बताया गया है। और इनका जो नाम भी आपको यहाँ पे जो है कॉमन में बताया गया है। तो ये तीनों ही जो सही है, लेकिन चौथा जो टिटकम वेलगेर जो इंडियन ड्रॉप वीट ये गलत है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा फोर्थ वन हो जाएगा। तो आप अच्छे से जो है वीट के क्लासिफिकेशन को भी वहाँ पे पढ़ लेना। नेक्स्ट है directorate of wheat research D W R is located at, कहाँ पे है? ऑप्शन है हैदराबाद, करनाल, न्यू दिल्ली एंड बीकानेर। तो आपको सबको पता होगा कि डी डब्ल्यू आर जो है कहाँ पे है? करनाल के अंदर है। तो राइट आंसर हो जाएगा करनाल। नेक्स्ट है bio fertiliser for wheat is, bio fertiliser कौन सा यूज होता है वीट के लिए, गेहूं के लिए। धान में तो आप सभी को पता होगा, लेकिन अगर पूछ ले आपसे गेहूं के लिए तो देखो ऑप्शन है Azotobacter, Azospirillum, Rhizobium and Azolla. तो देखो एजोटोबैक्टर जो होता है गेहूं के लिए होता है, वहीं एजोस्पिरिलम जो होता है वो ग्रासेज या फिर जो है सॉरी यहाँ पर ग्रासेज या फिर सोरगम के लिए यूज करते हैं। वही राइजोबियम आपको पता होगा लेगुमिनस क्रॉप के लिए होते हैं, और एजोला जो होता है राइस के लिए होता है। तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस थे गेहूं के लिए कौन सा होता है, तो एजोटोबैक्टर हो जाएगा। सो ये जो थे सारे के सारे क्वेश्चंस हो गए, और आपसे जो भी तीन क्वेश्चंस पूछा गया था उनके जो आप राइट आंसर कोशिश करो आप बताने का कमेंट सेक्शन में। और साथ ही साथ आपको भी गेहूं से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है तो आप भी कमेंट में जो आप क्वेश्चंस डाल सकते हो और ऑप्शंस डाल सकते हो, ताकि दूसरे लोग जो है उसके आंसर करें, और इस तरह से जो है आप लोगों का भी जो है प्रैक्टिस हो जाएगा। और ये भी सजेस्ट कर रहा है कि नेक्स्ट जो है टॉपिक हम लोग इसी को कंटिन्यू करें अभी जो है क्रॉपिंग वाले अलग अलग क्रॉप्स का, या फिर टॉपिक्स जो है अलग करके करें। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए धन्यवाद।